हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ रहे हैं प्रश्न बैंक सॉल्यूशन। जैसा कि आप लोगों को दिखाई दे रहा है प्रश्न बैंक। तो दोस्तों हम इस समय सॉल्यूशन बना रहे हैं प्रश्न बैंक का। तो आप लोगों को अगर और इसके आगे पीछे का वीडियो चाहिए तो प्ले लिस्ट में जाइएगा, वहाँ सामाजिक विज्ञान का मिल जाएगा। दोस्तों सामाजिक विज्ञान, गणित, हर एक सब्जेक्ट मिल जाएगा। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, लाइक कमेंट शेयर। वीडियो कैसा है कमेंट में बताएं, जो आपके साथ टेंथ में है उनको साथ शेयर कीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। क्या लिखा है? समग्र शिक्षा अभियान, सेकेंडरी एजुकेशन, लोक शिक्षण, क्या लिखा है? संचालनालय मध्य प्रदेश भोपाल द्वारा जारी प्रश्न बैंक। ठीक दोस्तों, ये हमने ले लिया है। जैसा कि पहले हम बता रहे हैं, इसी से मतलब आंसर जो हम अपलोड करते हैं तो इसी से करते हैं। आज आप लोगों को ये भी दिखा रहे हैं कि ये वाला है क्वेश्चन बैंक 2022 मॉडल प्रश्न पत्र, जैसा कि हमने सामाजिक विज्ञान का अपलोड किया है। और सम विज्ञान का दोस्तों जो क्या है प्री बोर्ड हुआ है पूरा वही है। ठीक दोस्तों, ये कक्षा दसवीं। चलिए देखते हैं नीचे इसके। तो दोस्तों आप लोगों ने देख लिया, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हमारा अध्याय इकाई दो तक हो चुका है। अब इकाई हमें थ्री करना है, धातु एवं अधातु। तो चलिए देखते हैं इसके क्वेश्चन क्या है। वस्तुनिष्ठ प्रश्न है। सबसे पहले सही विकल्प चुनकर। पहला क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा गुण प्राय धातुओं द्वारा प्रदर्शित नहीं किया जाता है? तो कौन सा नहीं प्रदर्शित करता है? तो चमकील, क्या लिखा है? चमकहीनता। ठीक दोस्तों, सही होगा। आगे देखते हैं। तो दोस्तों हमें हमने इसे इसलिए इस तरह किया है क्योंकि उस तरह में बहुत लंबा हो जाता है, इसीलिए दोस्तों हमने इसे इस तरह इतना साइज दिया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ से। तो दोस्तों कुछ क्वेश्चन हम पढ़ के बताएंगे, कुछ नहीं। चलिए देखते हैं क्या है दूसरा। वायु में अधिक समय तक खुला छोड़ने जाने पर चांदी की वस्तुएं काली पड़ जाती हैं, यह निम्नलिखित के बनने के कारण होता है। तो किस लिए? सिल्वर सल्फाइड से बनती है, इसीलिए हवा में खुला छोड़ने पर वह काला हो जाती है, काली। तीसरा क्या है दोस्तों? निम्नलिखित में से कौन सी अधातु में चमक होती है? तो कौन सी होती है? आयोडीन। ठीक दोस्तों, आयोडीन है ये। इसके नीचे देखते हैं चौथा। चौथा क्या है? निम्नलिखित में से कौन सी धातु उभयधर्मी ऑक्साइड बनाती है? कौन सी बनाती है? एल्यूमिनियम। तो दोस्तों क्या है? निम्नलिखित में से कौन सी धातु उभयधर्मी ऑक्साइड बनाती है? तो कौन सी बनाती है? एल्यूमिनियम।
पांचवा देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी मिश्र धातु में पारद अवयव होता है? कौन सा पारद अवयव कौन सी मिश्र धातु में होता है? तो किसमें होता है? शाह अमलगम। ठीक दोस्तों, आगे देखते हैं क्वेश्चन छठा। छठा क्या है दोस्तों? छठा है, निम्नलिखित में से कौन सी अधातु द्रव होती है? तो कौन सी होती है? ब्रोमीन। ठीक दोस्तों, कौन सी अधातु द्रव होती है? तो कौन सी? ब्रोमीन। ठीक दोस्तों, सातवां देखते हैं, जब जल धातु के साथ क्रिया करता है तो कौन सी गैस उत्सर्जित होती है? कौन सी होती है? हाइड्रोजन। जब जल धातु के साथ क्रिया करता है तो कौन सी गैस उत्सर्जित होती है? हाइड्रोजन दोस्तों होती है, जब जल के साथ धातु क्रिया करता है। आगे देखते हैं दूसरा, दूसरा क्या है? निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक शब्द या एक वाक्य में दीजिए। ठीक दोस्तों, तो पहला क्या है? किस धातु को छोड़कर अन्य सभी धातुएं कमरे के तापमान पर ठोस अवस्था में पाई जाती हैं? तो मरकरी को छोड़कर। ठीक दोस्तों, मरकरी किस धातु को छोड़कर अन्य सभी धातुएं कमरे के तापमान पर ठोस अवस्था में पाई जाती है? दोस्तों मरकरी के अलावा सब पाई जाती हैं। तो दोस्तों मरकरी के अलावा सब पाई जाती हैं। दूसरा देखते हैं क्या लिखा, दो धातुओं के नाम लिखिए जो ठंडे जल के साथ तेजी से अभिक्रिया करती हैं। कौन सी है? सोडियम और पोटेशियम, जो कि ठंडे जल के साथ तेजी से अभिक्रिया करती है। ठीक दोस्तों, तीसरा, एक्वारेजिया में क्या लिखा है? एक्वारेजिया में सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं सांद्र नाइट्रिक अम्ल का मिश्रण किस अनुपात में होता है? तो दोस्तों थ्री अनुपात एक में होता है। आगे देखते हैं क्वेश्चन फोर। क्वेश्चन फोर क्या है? आयनिक यौगिकों का गलनांक एवं क्वथनांक उच्च क्यों होता है? तो इसका कारण है अधिक अंतर आयनिक आकर्षण बल के कारण। आयनिक यौगिकों का गलनांक एवं क्वथनांक उच्च क्यों होता है? तो क्या होता है? आंतरिक, क्या लिखा है? अधिक अंतर आयनिक आकर्षण बल के कारण होता है। ठीक दोस्तों, आगे देखते हैं। तो हम क्या देखते हैं पांचवा क्वेश्चन कि पांचवें में क्या लिख लिखा है, चलिए देखते हैं। पांचवें में लिखा है अमलगम किसे कहते हैं। ठीक दोस्तों, अमलगम किसे, जब किसी मिश्र धातु के निर्माण में एक धातु पारद पारद मरकरी हो तो वह मिश्र धातु अमलगम कहलाती है। ठीक दोस्तों, ये परिभाषा इसकी। जब किसी मिश्र धातु के निर्माण में एक धातु पारद मरकरी हो तो वह मिश्र धातु अमलगम कहलाती है। ठीक दोस्तों, छठवां, यस क्या लिखा है, यस दलेपन किसे कहते हैं? तो लोहे की जंग से बचने के लिए जस्ते जडन की परत चढ़ाना यस दलेपन कहलाता है। ठीक दोस्तों, रिक्त स्थान देखते हैं। रिक्त स्थान क्या है? पहला, मिश्र धातु बिंदु बिंदी का उपयोग विद्युत तारों की परस्पर वेल्डिंग के लिए किया जाता है। मिश्र धातु बिंदु बिंदी का उपयोग विद्युत तारों की परस्पर वेल्डिंग के लिए किया जाता है। तो क्या है? सोल्डर। ठीक दोस्तों, जैसा कि यहाँ लिखा है सोल्डर। किस धातु का उपयोग विद्युत तारों की पारंपरिक वेल्डिंग के लिए होता है? तो किसका होता है? सोल्डर। ठीक दोस्तों, दूसरा देखते हैं। दूसरा है, लंबे समय तक आर्द्र वायु में रहने पर लोहे पर भूरे रंग के पदार्थ की परत चढ़ जाती है जिसे बिंदी बिंदी कहते हैं। तो क्या कहते हैं? आयरन ऑक्साइड। ठीक दोस्तों, तीसरा देखते हैं क्या है। तीसरा बहुत बड़ा है। तीसरे, कॉपर वायु में उपस्थित आर्द्र कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करता है जिससे उसकी सतह से भूरे रंग की चमक धीरे धीरे खत्म हो जाती है एवं हरे रंग की परत चढ़ जाती है। यह पदार्थ क्या लिखा है? हरा पदार्थ बिंदी बिंदी होता है, कॉपर कार्बोनेट होता है, सी U S C O three. ठीक दोस्तों, चौथा देखते हैं। चौथा क्या है? दो या दो से अधिक धातुओं के समांगी मिश्रण को कहते हैं तो मिश्र धातु। दो या दो से अधिक धातुओं के समांगी मिश्रण को बिंदु कहते हैं मिश्र धातु। ठीक दोस्तों, पांचवा, वह सूची जिसमें धातुओं को उनकी क्रियाशीलता के अवरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाता है को बिंदु बिंदी कहते हैं सक्रियता श्रेणी। ठीक दोस्तों, आगे चलते हैं। आगे है सही जोड़ी, तो हम सही जोड़ी देखेंगे, फिर अति लघुत्तरीय प्रश्न देखेंगे। सही जोड़ी क्या है? पहला है सभी धातुएं क्या होती हैं? धातु ऑक्साइड का निर्माण। सभी धातुएं धातु ऑक्साइड का निर्माण करती हैं। पहले का ई होगा। ठीक दोस्तों, एन दूसरा क्या है? एनोडीकरण। एनोडीकरण क्या है? एल्यूमिनियम। एनोडीकरण क्या है? एल्यूमिनियम। क्या है? सोडियम। सोडियम का क्या है? मिट्टी का तेल, केरोसिन। सोडियम जो है मिट्टी का तेल केरोसिन है। ठीक दोस्तों, जैसा कि यहाँ लिखा है तीन कवा। चौथा क्या है? कार्बन धातु। कार्बन धातु क्या है? अपररूपता। ठीक दोस्तों, कार्बन धा अधातु अपररूपता, जैसा कि चार का सा।
पांचवा है धातु। धातु का क्या है? विद्युत चालक। धातु जो होती है विद्युत चालक होती है। ठीक दोस्तों, जैसा कि यहाँ दिखाई दे रहा है सबका आप लोग लगा ले सकते हैं। चलिए देखते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्न। तो पहला क्या है? रासायनिक गुण धर्मों के आधार पर धातु एवं अधातु में दो अंतर लिखिए। ठीक दोस्तों, दो अंतर, दो नंबर का, इसलिए दो अंतर पूछा है। तो धातु में क्या है? ये इलेक्ट्रॉन को त्याग कर धनायन बनाती है, ये इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर ऋणायन बनाती हैं। इनके ऑक्साइड क्षारीय होते हैं, इनके ऑक्साइड अम्लीय या उदासीन होते हैं। ठीक दोस्तों, आप लोग देख ही रहे हैं, आगे चलते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन, जैसा कि दोस्तों यहाँ भी लिखा है प्रश्न बैंक कक्षा दसवीं, तो हमने इसे पहले इस पूरे की फ़ोटो खींची है, फिर पीडीएफ बना के अब स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहे हैं ताकि आप लोगों को मिल सके। ठीक दोस्तों, क्या है संक्षारण किसे कहते हैं? लोहे को जंग में, जंग से बचाने के दो उपाय लिखे। ठीक दोस्तों, संक्षारण की परिभाषा पूछा है और दो उपयोग। संक्षारण क्या है? धातुओं को वायु में खुला छोड़ने पर वे वायु तथा नमी से क्रिया करके अपक्षरित होने लगती हैं, इसे संक्षारण कहते हैं। ठीक दोस्तों, जब धातु को वायु में खुला छोड़ने पर वे वायु या नमी, जो वायु होती है और नमी जो होती है, से क्रिया करके अपक्षरित होने लगती है, इसे संक्षारण कहते हैं। जैसे कि लोहा हम लोग देखते हैं कि जो पड़ा रहता है उसमें पट्टा निकलने लगता है, वही क्षरित होने लगती है। लोहे को जंग से बचाने या संक्षारण से सुरक्षा के दो तरीके निम्न हैं। ठीक दोस्तों, देखते हैं तरीके भी। तो पहला है अयस्क लेपन या गैल्वेनीकरण। इस प्रक्रिया में लोहे एवं इस्पात की वस्तुओं के ऊपर जिंक की एक परत ली परत चढ़ाई जाती है, जिससे लोहे को जंग से बचाया जा सकता है। ठीक दोस्तों, इसमें लोहे के, लोहे की जो रॉड होती है उसमें जिंक की पतली परत चढ़ा दी जाती है ताकि वो जंग से बच सके, इसे गैल्वेनीकरण कहलाता है। ठीक दोस्तों, फिर क्या है पेंटिंग। जैसा कि हमने देखा है कि घरों में जो रेलिंग होती है वहाँ पेंटिंग की होती है, इसीलिए की होती है ताकि वो सुरक्षित रहे। इस प्रक्रिया में लोहे को जंग से बचाने के लिए लोहे की वस्तुओं पर पेंट कर दिया जाता है। ठीक दोस्तों, तीसरा देखते हैं। तीसरा क्या है? उभयधर्मी ऑक्साइड क्या होते हैं? दो उभयधर्मी ऑक्साइडों का उदाहरण लिखिए। ठीक दोस्तों, वे ऑक्साइड जो अम्ल तथा क्षार दोनों से अभिक्रिया कर लवण प्रदान करते हैं उभयधर्मी ऑक्साइड कहलाते हैं। ठीक दोस्तों, उभयधर्मी ऑक्साइड क्या है? तो वे धातुएँ जो अम्ल तथा क्षार दोनों से अभिक्रिया कर लवण प्रदान करते हैं उभयधर्मी ऑक्साइड कहलाते हैं। उदाहरण बोला दो उभयधर्मी ऑक्साइडों का उदाहरण। ठीक दोस्तों, देखते हैं उदाहरण।
क्या है? एल्यूमिनियम ऑक्साइड निम्नलिखित तरीके से अम्लों तथा क्षारों के साथ अभिक्रिया करता है। दो दिया है, A L two O three plus छः H C L equal to two A L C L three plus three H two O, ये एक हुआ और दूसरी ये है A L two O three two N A O H equal to two N A A L O two plus H two O, sodium aluminate इसका नाम है। फिर क्या है, जिंक ऑक्साइड एवं नाइट्रस नाइट्रस ऑक्साइड उभयधर्मी ऑक्साइड है। ठीक दोस्तों, ये जब कहीं वह सब्जेक्टिव टाइप में आते हैं। जिंक ऑक्साइड तथा नाइट्रस ऑक्साइड उभयधर्मी ऑक्साइड है। चौथा देखते हैं, चौथा क्या है? चौथा है गर्म जल पर टैंक बनाने में लम तांबे का उपयोग होता है परंतु इस्पात का नहीं, इसका कारण लिखिए। तो ऐसा इसलिए क्योंकि कॉपर ऊष्मा का सुचालक होता है, जबकि इस्पात तो इस्पात जो लोहे का एक मिश्र धातु है ऊष्मा का अच्छा चालक नहीं होता है। साथ ही कॉपर जल भाप से अभिक्रिया नहीं करता है, इसीलिए इस्पात जल से अभिक्रिया करता है वह जंग लग जाती है और जंग लग। ठीक दोस्तों, आगे देखते हैं। पचमा, पचमा क्या है? भौतिक गुण धर्मों के आधार पर धातु एवं अधातु में दो अंतर लिखिए। ठीक दोस्तों, भौतिक गुण धर्मों के आधार पर धातु दो आधार अंतर दिया है। ये ये भौतिक गुण हो गए, मतलब ये गुण है। ठीक दोस्तों, ये फिर धातु धातु में अंतर दिया। ठीक दोस्तों, धात्विक चालक, तो धातु धात्विक चालक होती है, अधातु नहीं होती है धा। ठीक, दूसरा अवस्था, इसकी धातु की ठोस अवस्था पारा होता है, इसमें ठोस द्रव गैस तीनों होता है। ठीक दोस्तों, छठा, छठा क्या है? एनोडीकरण किस प्रकार एल्यूमिनियम को संक्षारण से बचाती है? तो एनोडीकरण एल्यूमिनियम पर मोटी ऑक्साइड की परत बनाने की प्रक्रिया होती है। वायु के संपर्क में आने पर आने पर एल्यूमिनियम पर एल्यूमिनियम ऑक्साइड की पतली परत का निर्माण होता है। यह परत संक्षारण से बचाती है। इस परत को मोटा करके संक्षारण से अधिक सुरक्षित किया जाता है। एनोडीकरण के लिए एल्यूमिनियम की एक साफ वस्तु एनोड बनाकर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four के साथ इसका विद्युत अपघटन किया जाता है। एनोड पर उत्सर्जित ऑक्सीजन गैस एल्यूमिनियम के साथ अभिक्रिया करके ऑक्साइड की एक मोटी परत बनाती है। इस ऑक्साइड की परत को आसानी से रंग कर एल्यूमिनियम की आकर्षक वस्तु बनाई जाती है।
ठीक दोस्तों, जितना नंबर क्या आएगा उसके अनुसार लिख दीजिएगा, जितना याद रहेगा। चलते सतमा देखते हैं। तो सतमा क्या है? सतमा है एक्वा रेजिया किसे कहते हैं, इसका उपयोग क्या है? तो एक्वा एजिया रेजिया सांद्र एच सी एल एवं सांद्र एच एन ओ थ्री अम्ल का तीन अनुपात एक में बना ताज़ा मिश्रण होता है। इस मिश्रण का उपयोग सोने तथा प्लेटिनम को गलाने के लिए किया जाता है। यह एक भभकता व प्रबल संक्षारण संक्षारक द्रव होता है। आठवां क्या है? आठवां है सक्रियता श्रेणी किसे कहते हैं? तो सक्रियता श्रेणी वह सूची है जिसमें धातुओं को क्रियाशीलता के अवरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाता है। सक्रियता श्रेणी किसे कहते हैं? तो ये परिभाषा है। ठीक दोस्तों, नौवां देखते हैं। नौवां है अभिक्रियाशील धातु को तनु हाइड्रोक्लोरे क्लोरिक अम्ल में डाला जाता है तो कौन सी गैस निकलती है? आयरन के साथ तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की रासायनिक अभिक्रिया लिखिए। जब अभिक्रियाशील धातु को तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में डाला जाता है तो हाइड्रोजन गैस निकलती है। तो क्या है? Two two F E F E iron होता है plus three H two S O four तनु सल्फ्यूरिक अम्ल equal to F E two S O four का whole three ferrous sulphate plus three H two निकल गया, हाइड्रोजन निकल गया तीन। ठीक दोस्तों, तो ये हमारा इकाई थ्री ख़त्म हुआ, अध्याय थ्री। तो हम इसके अध्याय फोर अगली वीडियो में देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिएगा चैनल में, ताकि अगली वीडियो आप लोग पा सकें। कार्बन एवं उसके यौगिक। तो दोस्तों ये हमारा साइंस का है, साइंस के साथ हम हर सब्जेक्ट का बना रहे हैं। मैं साइंस और सोशल साइंस का बना रहे हैं दोस्तों। तो अगर आप लोग को न मिला होगा तो चैनल में जाइएगा, प्लेलिस्ट में, वहाँ से आप लोग को मिल सकता है, या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगी, या फिर वहाँ जाइएगा दोस्तों, वहाँ आपको प्लेलिस्ट मिली जाएगी, तो वहाँ से देखिएगा। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस प्रश्न बैंक के सॉल्यूशन पाने के लिए, और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कमेंट में बताइए वीडियो कैसा है। तो दोस्तों धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।